हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki Pregnancy। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है कि बच्चे के हार्ट बीट को लेके आप कैसे समझ सकते हो कि गर्भ में जो आपके बच्चा पल रहा है वो एक बेबी गर्ल होगी या Baby Boy होगी। आज मैं अपने आपको ultrasound के माध्यम से बताऊंगी कि अगर आपके बच्चे की हार्ट बीट जो FHR है अगर आपके इतनी आ रही है तो आपको Baby Boy होने के ज़्यादा चांस है, बेबी गर्ल होने के ज़्यादा चांस है। क्योंकि जब भी एक गर्भवती महिला प्रेग्नेंट होती है, प्रेगनेंसी कंसीव करती है, तो उसके साथ साथ जो है ना फ्रेंड्स, पूरे घर के जो हमारे फैमिली मेम्बर्स होते हैं सबको जो है एक खुशी सी होती है कि हमारे घर में जो एक नन्हा मेहमान आने वाला है। फिर हम ultrasound में देखते रहते हैं कि बच्चा किसकी शक्ल पे गया है, किसकी पे नहीं गया है। और एक माँ के लिए ये बहुत अच्छा पल होता है कि उसने प्रेगनेंसी कंसीव की है। और जब भी बच्चे का ultrasound होता है आपके पेट के ऊपर से, तो बहुत ज़्यादा जो है ना माँ अपने बच्चे का ultrasound देख के रहती है कि इसमें कुछ पता लगे मुझे कि बेबी गर्ल है, Baby Boy है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे सटीक अंदाजे बताऊंगी जो आप अपने ultrasound से देख के पता लगा सकते हो कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है आपका एक बेटा हो सकता है। 80% महिलाओं के साथ फ्रेंड्स ऐसा हुआ है जिनके बच्चे की FHR जो है बिल्कुल सेम आई थी और उनका जो है Baby Boy हुआ था। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जिस किसी ने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। इससे क्या होगा, आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आएगा और आप मेरी वीडियोस को देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, जैसे ही एक महिला की प्रेगनेंसी कंसीव होती है तो उसका जो है पहले ट्राइमेस्टर में, मतलब कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो है, जैसे कि 1 से लेकर 3 महीने के बीच में एक ultrasound होता है कि बच्चे की हार्ट बीट आई है या फिर नहीं आई है। बच्चा जब बच्चे की हार्ट बीट आ जाती है, जब बच्चे की धड़कन आ जाती है, जब आपको डॉक्टर बोलते हैं कि बच्चे की जो है धड़कन आ गई है, तो जाके आपके और आपके परिवार वालों के सांस में सांस आती है कि बच्चे की धड़कन आ गई है। अब बच्चे का सिर्फ विकास होना बाकी होता है, क्योंकि धड़कन आना बच्चे की बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक बच्चे की धड़कन नहीं आती है तो हमारी धड़कन भी रुकी रहती है कि बच्चे की धड़कन आ जाए, ताकि हमको एक चिंता सी मुक्त हो जाए कि बच्चे की जो है हार्ट बीट आ गई है। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे ही आपके ultrasound होते हैं तो प्रेगनेंसी में 5 या 3 ultrasound बहुत ज़रूरी होते हैं। जैसे कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में 1 से लेकर 3 महीने के बीच में, फिर 4 से लेकर 6 महीने के बीच में, फिर 7 से लेकर 9 महीने के बीच में, 3 ही ultrasound बहुत ही कॉमन होते हैं आपके लिए। उसके बाद अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई डॉक्टर को कॉम्प्लिकेशन दिखता है या बच्चे में कोई कॉम्प्लिकेशन दिखता है या फिर बच्चे की जो पानी की थैली है उसके अंदर कोई प्रॉब्लम डॉक्टर को दिखती है, तो फिर वो एक्स्ट्रा भी ultrasound करते हैं, ठीक है। बट हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी में कैसे हम जान सकते हैं बिना ultrasound के, कोई हमें बताए कि Baby Boy है बेबी गर्ल है। तो फ्रेंड्स देखिए, जो बच्चे की FHR हो, आती है ना, फिटल हार्ट रेट जिसको बोलते हैं, जिसका फुल फॉर्म है फिटल हार्ट रेट, तो वो जो बच्चे की, अगर आपके बच्चे की 140 से ऊपर आई है आपने फ्रेंड्स बहुत सारी ऐसी वीडियो देखी होगी जिसमें बोला गया है कि 140 से जो है नीचे आएगी तो Baby Boy होता है। फ्रेंड्स मेरे यहाँ पे बहुत सारे मेरे ऐसे सब्सक्राइबर हैं, 85% ऐसे मेरे सब्सक्राइबर हैं जिनको Baby Boy हुआ है और साथ में मुझको भी लगा के मेरे भी Baby Boy हुआ था। तो मेरे बच्चे की जो हार्ट बीट थी ना 140 से हमेशा ही ऊपर आई थी, ठीक है। अगर आपके बच्चे की भी 140 से ऊपर ही आ रही है, जैसे कि मेरे बच्चे की हार्ट बीट आई थी, अगर आप बोलोगे कि अपने बेटे का मैं ultrasound दिखाऊं तो वो भी दिखा सकती हूँ मैं आपको। 140 से ऊपर ही आई है, मतलब कि 157 आई है, किसी में 168 आई है। तो मेरे पास 4 या 5 ultrasound हुए थे, तो उसमें जो है बच्चे की हार्ट बीट जो है ना 140 से हमेशा ही ऊपर आई है, 140 से नीचे आई ही नहीं है, ठीक है। और ऐसे मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर है जिनका भी बॉय हुए हैं, उनके साथ भी ऐसा ही हुआ है कि उनके बच्चे की हार्ट बीट भी जो है ना 140 से ऊपर ही आई थी और उनको भी जो है Baby Boy हुआ था। बट फ्रेंड देखिए यहाँ पे मैं ये पूरा 80% ये भी बोल सकती हूँ कि इन महिलाओं को जो है Baby Boy हो सकता है, क्योंकि ये मेरा एक्सपीरियंस है। मगर कुछ सब मेरी महिला ऐसी भी होंगी जिनके 140 से नीचे आई होगी हार्ट बीट, उनको कहीं ना कहीं 20% महिलाओं को जो है Baby Boy भी हो सकता है। क्योंकि हमेशा ये बोला जाता है कि जो बच्चे के हार्मोन्स होते हैं, जो बेटे के हार्मोन्स होते हैं, जो बच्चे की धड़कन होती है, जो लड़कों की धड़कन होती है, वो बहुत तेज़ी से धड़कती है, ठीक है। तो इसलिए जो है बच्चे की हार्ट बीट अगर ज़्यादा आती है आपको तो Baby Boy होने की बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं। अब आप बोलते हो, सोचते हो कि ultrasound कराने से क्या बच्चे के ऊपर कोई इफेक्ट आता है या बच्चे के ऊपर कोई दिक्कत या परेशानी आती है, तो फ्रेंड्स देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ultrasound जो होता है आप, आपके एक ऊपरी हिस्से से होता है, ठीक है। और बच्चे को जो है 5-6 लेयरों के बाद जो है बच्चा होता है, तो बच्चे को उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है जब ultrasound होते हैं तो, ठीक है। तो आपको इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है कि मैं अगर बार-बार मेरे ultrasound हो रहे हैं तो बच्चे को उससे कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होगा या फिर कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, तो ऐसा कोई भी दिक्कत या परेशानी आपके बच्चे को नहीं आएगी ultrasound के माध्यम से, ठीक है। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि फ्रेंड्स ये बच्चे की हार्ट बीट आपने देखा होगा कि हर एक जो है ना ultrasound में आपके बच्चे की हार्ट बीट सेम नहीं आएगी, ठीक है, वो अलग-अलग आएगी। बहुत रेयर केस होता है कि आपके अगर पूरी Pregnancy में 4 या 5 ultrasound हुए हैं और चारों पाँचों ultrasound में जो है सेम आई है, ऐसा बहुत कम लेडीज़ों के साथ हुआ है। हर एक महिला के साथ ऐसा होता है कि जब भी वो Pregnancy में अपना ultrasound कराने जाती है तो उनके बच्चे की हार्ट बीट जो है उन्होंने अलग-अलग देखी होगी। तो वो ऐसा क्यों होता है फ्रेंड्स, ये मैं आपको बताना चाहती हूँ। तो देखिए क्या होता है ना कि जैसे कि हमारा जब ultrasound हो रहा है, जब हमारा बच्चा जो है वो सो रहा होता है, ठीक है, तो बच्चे की धड़कन जो है ना वो चलती रहती है, तो वो जो धड़कन है ना धीरे चलेगी, तो उस टाइम पे आपके बच्चे की जो हार्ट बीट है ना वो कम आपको आती हुई महसूस होगी, ठीक है। वहीं पे अगर आप कहीं पे भी आप चल रहे हो, फिर रहे हो, अगर डॉक्टर देखते हैं ना कि बच्चा सो रहा है और बच्चे को कोई भी डॉक्टर को दिल का लेना होता है या फिर कोई ऐसे रीढ़ की हड्डी का कुछ लेना होता है पॉइंट, तो वो आपको ऐसे बोलते हैं कि पाँच मिनट दस मिनट आप घूमिए ताकि आपका बच्चा मूवमेंट करेगा, फिर हम दोबारा आपका ultrasound के लिए दोबारा बुलाएंगे आपको। फिर दोबारा आपका ultrasound होता है तो उसके अंदर बच्चे की हार्ट बीट दोबारा बढ़ी हुई आती है। तो उस टाइम पे क्या होता है कि आपका बच्चा जो है ना वो जग गया है, जग के वो कहीं ना कहीं आपके पेट में घूम रहा है, जिसके कारण जो है उसका मूवमेंट हो रहा है और बच्चे की हार्ट बीट जो है थोड़ी सी बढ़ी हुई आ रही है। कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स, मैं आपको उदाहरण देके समझाती हूँ। जैसे कि जब आप सो रहे होते हो तो आपकी जो हार्ट बीट है ना वो कम चलेगी, ठीक है। वहीं पे अगर आप कहीं से भगते हुए आ रहे हो और जीने पे ऊपर से लेके नीचे तक, जैसे कि कपड़े सुखा के आ रहे हो जो भी है, तो अगर आप कोई आपकी बॉडी के साथ कुछ मूवमेंट हो रही है ना तो आपकी धड़कन भी बहुत ज़्यादा धड़कती है। ये आपने देखा भी होगा जब तक आप भाग रहे हो या फिर कब कुछ कर रहे हो। अगर आप रिलैक्स होकर बैठे हो तो उस टाइम पे आपकी हार्ट बीट जो है वो कम आएगी, ठीक है। तो ऐसे ही बच्चे के साथ में है कि बच्चे की हार्ट बीट चेंज होती रहती है, तो इससे जो है डॉक्टर और सभी लोग जो है अंदाज़ा नहीं बताते हैं कि गर्भ में बेटा है या फिर बेटी है। मगर बहुत सारे अंदाजे हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग ऐसा लगाया करते हैं, जैसे कि 100 में से 80% महिलाओं के साथ अगर ऐसा हुआ है कि 140 से बच्चे की हार्ट बीट ऊपर आई है तो उनको लड़का हुआ है, ठीक है। तो इसलिए वो बोलते हैं कि 85% या 80% महिलाओं के साथ ऐसा सटीक बैठा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि आपके बच्चे की हार्ट बीट 140 से ऊपर है तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना, ताकि आपके मन में एक छोटा सा खुशी का माहौल जाग सके कि गर्भ में क्या पता बेटा हो। कई बार ऐसा भी देखा गया है फ्रेंड्स कि 140 से ऊपर बच्चे की हार्ट बीट से जो है किसी किसी महिलाओं को, बहुत रेयर महिलाओं को जो है बेबी गर्ल हुई है। नहीं तो मेरे पास इतने सारे मैसेज जो आए हैं ना फ्रेंड्स, वो ऐसे ही आए हैं कि मैम बिल्कुल आपने सच बताया था कि आपके बच्चे की जो हार्ट बीट थी 140 से ऊपर थी, हमारे बच्चे की भी हार्ट बीट जो है 140 से ऊपर ही आई है और हमारे भी जो है Baby Boy हुआ है, ठीक है। क्योंकि देखिए हर एक की जो Pregnancy है ना वो अलग-अलग होती है, तो बच्चे की मूवमेंट भी अलग-अलग होती है। किसी किसी बच्चे की जो स्वभाव है वो पैदाइशी जो है शांत होता है, तो उस टाइम पे क्या होता है कि हम कभी-कभी देखते नहीं कि बिल्कुल किसी से बोलता चालता नहीं है बच्चा, बहुत शांत रहता है, बहुत कम बोलता है, तो पैदाइशी गर्भ से ही वो बच्चा ऐसे ही आया, तब भी उसकी बच्चे की हार्ट बीट जो है आपको कम ही महसूस होगी, ठीक है। इसके बाद ये है फ्रेंड्स, अगर आपको ये बिल्कुल भी ये परेशान होने की ज़रूरत है ही नहीं कि मेरे इतने सारे ultrasound हो रहे हैं तो उसकी जो, अ, वायरस है, मतलब कि जो उसका किरणें हैं, मतलब कि जो भी मशीन की किरणें हैं वो मेरे गर्भ में बच्चे को कोई भी इफेक्ट डाल सकती है या फिर कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। बहुत सारी गर्भवती महिलाओं का जो है ना प्राइवेट पार्ट से ultrasound होता है, वो बहुत ही रेयर होता है कि बच्चे का कुछ बहुत ज़रूरी कुछ पार्ट उनको पता लगना है, तो आपका वो वजाइना के थ्रू एक ट्यूब होती है वो डाल के उससे भी ultrasound होता है। वो बहुत कम लेडीज़ों के साथ होता है ऐसे, जैसे कि मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ है, मेरा सिर्फ ultrasound हुआ है तो पेट के ऊपर से ही हुआ है।
बहुत ज़्यादा केस में बहुत कुछ कॉम्प्लिकेशन अगर आप, अगर आपकी प्रेगनेंसी में आ रहा है तो वो आपको जो है आपके वजाइना के थ्रू जो है वो ultrasound करते हैं, वो भी बहुत सेफ़ होता है, उसमें भी कोई आपको डरने की या कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से कोई भी इन्फॉर्मेशन छूटी हो मेरे से तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। और फ्रेंड्स आपसे एक और गुजारिश करना चाहती हूँ, जो मेरा सेकंड चैनल है वो है kajal baby care. I hope आपने उस चैनल को भी बहुत सारा प्यार देना, बहुत सारा जानकारी मैं उस पर देती रहूँगी आपके बच्चे के लिए, तो फटाफट से उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना, क्योंकि आफ्टर डिलीवरी आपको अपनी बेबी की केयर कैसे करनी है कैसे नहीं करनी है आपके लिए वो बहुत ज़रूरी है। नई माँ बन रहे हो आप तो आपके लिए वो चैनल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करना। और अगर आपके बच्चे की हार्ट बीट भी 140 से ऊपर आई है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना।